जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज हम जिस कंपनी को आपके सामने लेकर आए हैं उस कंपनी का नाम है borosil renewables. ये कंपनी किस सेक्टर में काम करती है हम इसको समझेंगे। इस कंपनी में प्रेजेंट टाइम में क्या-क्या सिनेरियो चल रहा है हम इसको समझेंगे। साथ ही साथ इसके फंडामेंटल और टेक्निकल दोनों कंडीशंस को समझेंगे और हम ये भी समझेंगे कि क्या इस कंपनी में अभी हमें बाई करने पर हमें कुछ प्रॉफिट हो सकता है या नहीं हो सकता, हमें कितनी प्रॉफिट हो सकते हैं लॉन्ग टर्म में अगर इसको हम होल्ड करें तो, या अगर मेरे पास है तो हमें क्या करना चाहिए, अभी इसको सेल कर देना चाहिए या इसको और ज़्यादा एवरेज करना चाहिए, क्योंकि अभी ये अपने टॉप से 50 से 60% नीचे डिस्काउंट पे मिल रहा है ये। तो चलिए सीखते हैं, समझते हैं। तो borosil renewables जो कंपनी है ये solar glasses for various application यानी solar ग्लासेस बनाती है, हर टाइप के solar ग्लासेस बनाती है। अगर हम यहाँ पे देखें तो Shakti high efficiency matte finish glasses है। अगर हम यहाँ पे ग्लासेस की थिकनेस देखें तो ये 2 मिलीमीटर, 2.5 मिलीमीटर, 2.8 मिलीमीटर, 3.2 मिलीमीटर, 4 मिलीमीटर की ये ग्लासेस बनाती है। इनके जो ग्लासेस होते हैं जिसके थ्रू, अब देखिए solar ग्लासेस का सीधा सा मतलब है कि जो इलेक्ट्रिसिटी है उसके लिए ये काम करते हैं। अब इलेक्ट्रिसिटी जो पावर है, अब पावर के लिए जो कंपनी काम कर रही है वो ग्रीन एनर्जी जिसको हम बोलते हैं उसमें काम कर रही है। हर कोई जो फ्यूचर है वो इसका बहुत ही ज़्यादा ब्राइट देखने को मिलता है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि जो solar ग्लासेस होते हैं, अगर आप अपने घर पे solar ग्लासेस लगा देते हैं तो जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी की, अ, चार्ज है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। और इस कंपनी के देखेंगे तो 75% जो इसका सेल है वो इंडिया में है, बाकी जो सेल इसके होते हैं 25% की जो सेल है वो इसका यूएसए और यूरोप और टर्की जैसी कंट्री में देखने को मिलता है। अगर हम बोरोसिल के फंडामेंटल्स देखें तो बोरोसिल यहाँ पे फंडामेंटल वाली केसेस में कंपनी का जो प्राइस चल रहा है वो 432 का है और कंपनी पाँच, फाइव सिक्स थ्री फाइव यानी लगभग 5600 करोड़ की कंपनी देखने को मिल रही है। तो ये कंपनी बहुत ही स्मॉल कैप की कंपनी है, लेकिन ग्रीन एनर्जी में जो हमारी गवर्नमेंट है, प्रेजेंट टाइम की जो गवर्नमेंट है वो भी बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड है ग्रीन एनर्जी पावर को लेकर। तो ये कंपनी उसी सेक्टर में काम कर रही है। तो यहां से ये चीज समझ में आता है कि इस कंपनी का स्कोप बहुत ही है और आगे चलकर हर कोई चाहता है कि जो पेट्रोल डीजल से या फिर जो अलग-अलग तरीके से इलेक्ट्रिसिटीज आती है कोयले के थ्रू, बाकी चीज़ों के थ्रू, जो जिससे पॉल्यूशंस होते हैं, हम उसको दूर किया जाए। और जो ग्रीन एनर्जी, जैसे आप solar, अ, ग्लासेस की बात करते हैं जिससे इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है, ये बहुत ज़्यादा अच्छा काम है। तो अब यहाँ पे हम अगर इसके, अ, बिजनेस को देखें तो कंपनी का रोस और आरओई बहुत अच्छा है। कंपनी का रोस 27.2 है और आरओई 23.7 है। किसी भी कंपनी का अगर आरओसी और आरओई 20 प्लस है, वो कंपनी एक अच्छी कंडीशंस में देखने को मिलती है, एक अच्छी कंपनी कहलाती है। कंपनी का इंडस्ट्री पी 30 के है, यानी अभी भी ये कंपनी अपने इंडस्ट्री पी से महंगी देखने को मिल रही है। लेकिन अगर हम इसके टॉप को देखें तो कंपनी इस ईयर में 833 का टॉप लगा चुकी है और 380 का लो था, और 380 से कंपनी अब ऊपर की तरफ जा रही है और प्रेजेंट टाइम में जो प्राइस निकल के आ रहा है वो 32 का निकल के आ रहा है। तो कंपनी अपने टॉप से 50% डिस्काउंट पे मिल रही है। तो ये डिस्काउंट क्यों हुआ था, इसके पीछे की वजह समझेंगे तो हमें समझ में आएगी कि इसमें गिरावट क्यों हुई थी। देखिए, किसी भी कंपनी में अगर गिरावट होती है तो सबसे पहली कंडीशन हमें यह जानना चाहिए कि उस कंपनी में गिरावट क्यों हो रही है, उसके पीछे की वजह क्या है। इस कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में प्रॉब्लम आई थी। अगर हम यहाँ पे सेल्स देखें, क्वार्टरली सेल्स देखें, तो कंपनी का क्वार्टरली सेल्स दिसंबर 19 में 75 करोड़ का था, दिसंबर 20 में 140 करोड़ का हुआ, दिसंबर 21 में 169 करोड़ का हुआ और दिसंबर 22 में 161 करोड़ का हो गया। तो यहाँ से सेल्स में भी प्रॉब्लम है। एक चीज समझिएगा, सेल्स में भी प्रॉब्लम है। सेल जितना होता था, इनकी रेवेन्यू जितनी जनरेट होती थी उतनी जनरेट नहीं हो रही है पिछले दो क्वार्टर से। अगर आप यहाँ पे नोटिस करेंगे तो पिछले दो क्वार्टर से इसके सेल्स में भी प्रॉब्लम हुआ है। 179 के बाद 170, 169 और 161, यानी पिछले तीन चार क्वार्टर से लगातार सेल्स कम हो रहे हैं। और अगर हम प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो एक टाइम पे कंपनी 53 यानी 50% के प्रॉफिट मार्जिन पे काम कर रही थी, लेकिन बाद में गिर-, गिरते गिरते ये 41, 33, 28, 25 और अभी जो इसका प्रॉफिट मार्जिन है वो 21% के करीब चला गया। तो इसके पीछे की वजह क्या है? क्योंकि जो ग्लासेस है, solar ग्लासेस है, ये बहुत ज्यादा मैन्युफैक्चर करती है China. China भी solar ग्लासेस बहुत ज्यादा मैन्युफैक्चर करती है। इंडिया में एंटी डंपिंग ड्यूटी लगी हुई थी कि आप किसी भी प्रोडक्ट को, यानी solar ग्लासेस के जो प्रोडक्ट्स हैं उसको डंप नहीं कर सकते, बहुत ज्यादा हैवी तरीके से इंडिया में ला नहीं सकते। अगर ऐसा कर रहे हो तो उसके लिए आपको टैक्सेस लगाने, टैक्स देने पड़ेंगे। इसलिए कोई भी कंपनी जो फॉरेन कंपनी है वो इंडिया में बहुत ज्यादा solar ग्लासेस लाई नहीं, क्योंकि उसको बहुत ज्यादा टैक्स देने पड़ेंगे, जितनी खपत है उतनी ही लानी पड़ेगी। तो उस टाइम पे कंपनी को बहुत ज्यादा फायदा हुआ, क्योंकि इंडिया बेस्ड कंपनी है तो उसको बहुत ज्यादा फायदा हुआ। इस कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज्यादा बढ़ गया। लेकिन सरकार ने एंटी डंपिंग ड्यूटी जो टैक्स है उसको हटा दिया। जैसे ही टैक्स हट गया, आप यहां देखेंगे कि इनके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में प्रॉब्लम आना स्टार्ट हुआ। अगर हम यहां पे देखें तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 53% था और हटते ही ये 45, 34, 41, 33, 28, 25, 21, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी प्रॉब्लम हुआ। और अगर अगर मान लीजिए जो China की ग्लासेस है वो इनसे सस्ती आती है, अगर इनके जो प्रोडक्ट की जो वैल्यू है, अगर उसकी जो प्राइस की बात करेंगे, उस प्राइस से सस्ते प्राइस पे China की जो कंपनियां हैं वो प्रोडक्ट को देना स्टार्ट कर दी, तो उससे क्या हुआ, इनकी प्राइसेस और ज्यादा गिरने लगी। तो यहां से सेल्स में भी प्रॉब्लम आ गई। यहां पे सेल्स में जो प्रॉब्लम आई है वो उसकी वजह वही है। लेकिन ये कंपनी ग्रोइंग कंपनी है, ये सेक्टर ही ग्रोइंग है, ये पूरा का पूरा सेक्टर आगे चल के बहुत ज्यादा ग्रो करने वाला है। तो अगर आपको इस शेयर्स में बाय करना है तो आपको बेट लगाना होगा इस सेक्टर पे। ये सेक्टर जितना ज्यादा ग्रो होगा, देखिए कोई भी कंपनी, कोई भी सेक्टर जितना ग्रो होता है उस सेक्टर से रिलेटेड जो छोटी-छोटी कंपनियां होती है उनमें ग्रोथ होने के चांसेस तो नहीं उतने ही होते हैं। तो क्या ग्रीन एनर्जी के जो सेक्टर है वो आगे चल के ग्रो नहीं होंगे? बहुत ज्यादा ग्रो होंगे। तो इससे रिलेटेड जो कंपनी है उसमें भी अच्छा खासा ग्रो देखने को मिलेगा। अगर हम इनका ईयरली सेल्स देखें तो एक बार टाइम पे ईयरली सेल्स अगर लगातार कंपनी के बढ़ रहे हैं 502, 644 और 680, यानी कंपनी के जो ईयरली सेल्स है लगातार बढ़ रहा है। कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 39 और 38 का चला गया था, वो घट के 27 हो गया। तो मैंने आपको बताया कि प्रॉब्लम कहां पे था, एंटी डंपिंग ड्यूटी टैक्स था और दूसरी कंडीशन थी चाइना ने बहुत ज्यादा डंप कर दिया था माल, तो इसकी वजह से और बहुत सस्ते प्राइस पे अपने प्रोडक्ट्स को बेचना स्टार्ट किया था, वहां से इनको प्रॉब्लम हुआ था। तो कंपनी धीरे धीरे उन सब चीजों से आगे बढ़ रही है। अगर हम देखें यहाँ पे तो कंपनी सेल्स भी अच्छा जनरेट कर रही है और अगर कंपनी के कॉन कॉल पढ़े, कंपनी के पीपीटी पढ़े, अगर आप पीपीटी और कॉन कॉल यहाँ से पीपीटी और नोट्स अगर आप यहाँ पे देखेंगे, इस चीज को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी का जो ऑपरेशंस है ये डिक्लाइन 4%, यानी यहाँ पे 4% डिक्लाइन हुआ है। वजह उसके पीछे सेम वही वजह जो मैंने आपको बताया, वही वजह यहाँ पे कंपनी भी बता रही है। तो यहाँ पे पीपीटी नोट्स ऐसी चीजें पढ़ेंगे तो आपको चीजें और ज्यादा क्लियर होगी। दूसरी कंडीशन अगर हम यहाँ पे बात करें तो देखिए कंपनी कहीं से खराब नहीं है, कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है। अगर हम कंपनी का रिजर्व देखें तो छह सौ तीस, साठ करोड़ की रिजर्व कंपनी या 828 करोड़ का रिजर्व हो गया। धीरे धीरे कंपनी की बोरोइंग भी बढ़ गई है। बोरोइंग क्यों बढ़ी है? क्योंकि देखिए जब बिजनेस में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है तो कंपनी बोरोइंग लेती है उस बिजनेस को सही करने के लिए। तो यहां से आप दो, दो सौ करोड़ की बोरोइंग देख रहे हैं। फिक्स एसेट जो 8 करोड़ का था 2011 में, वो बढ़ के दो सौ बासठ करोड़ हुआ। और कंपनी बहुत ज्यादा पैसा अपने इन्वेंट्री में लगा रही है, बहुत ज्यादा पैसा कैपेक्स कर रही है। क्यों? क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस है, जो सेल्स है, अगर आप देखेंगे तो 75% वो इंडिया में है, बल्कि 25% कंपनी एक्सपोर्ट करती है। तो कंपनी अपने एक्सपोर्ट को और ज्यादा बढ़ा रही है। साथ ही साथ इंडिया में इसको सब्सिडी भी मिलने, मिलने के चांसेस है। अगर वो सब होता हुआ देखेगा तो आप देखेंगे इस कंपनी के प्राइसेस, इस कंपनी के जो शेयर प्राइसेस है वो बढ़ जाएंगे। क्यों बढ़ जाएंगे? क्योंकि इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ओपीएम जो है और कंपनी के नेट प्रॉफिट में बहुत अच्छा उछाल देखने को मिलेगा। अगर कंपनी के सी डब्ल्यू I P देखें यानी कैपिटल वर्किंग इन प्रोग्रेस देखें तो लगातार कंपनी पिछले दो क्वार्टर से दो सौ संतानवे करोड़ छह छह सौ करोड़ कंपनी के कैपिटल वर्किंग में लगे हुए हैं। यानी यहाँ पे कंपनी अच्छा खासा कैपेक्स कर रही है, पैसा लगा रही है। और ये सारे पैसे जो आप देख रहे हैं दो सौ बासठ करोड़, दो सौ अठहत्तर करोड़ के इसके फिक्स एसेट्स, जैसे ये कंपनियों से इससे रिजल्ट मिलना स्टार्ट होगा, जैसे मैंने जो पैसे लगाए अगर उस पैसे से अर्निंग स्टार्ट होगा तो ये कंपनी के जो पैसे हैं ये कहाँ ऐड हो जाते हैं, फिक्स एसेट्स में ऐड हो जाते हैं, तो इनके कंपनी के फिक्स एसेट्स भी बढ़ जाएंगे। अगर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखें तो कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में हम देख रहे हैं कि जो प्रमोटर्स है उनके पास लगभग 60% की प्रमोटिंग शेयर होल्डिंग पैटर्न है। एफआईज के पास लगभग 6% की होल्डिंग है। एफआईज लगातार माल को बढ़ाते जा रहे हैं क्योंकि ये समझ रहे हैं कि ये सेक्टर आगे चल के बहुत ज्यादा ग्रो करने वाला है। धीरे धीरे डीआईज में इसमें बढ़ जाएंगे, अभी डीआईज इसमें न के बराबर है। अगर हम पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास 32% की शेयर होल्डिंग है, जिसमें से 2% की शेयर होल्डिंग एक कोई एच एन आई है जिनके पास कोई फॉर्म है, इस फॉर्म के पास है। तो लगभग 30% की होल्डिंग जो प्रमोटर, जो पब्लिक है उसके हाथ में पड़ी हुई है। अगर हम यहाँ पे इस Borosil Renewables के टेक्निकल कंडीशंस देखें तो कंपनी अपने टॉप जो जनरेट की थी और वो टॉप था 833, तो 833 से यहाँ पे जो आप देख सकते हैं 833, तो कंपनी 833 से अभी जो प्राइस रेंज इसका निकल के आ रहा है वो प्राइस रेंज कितना है, तो यहाँ पे हम प्राइस रेंज देख सकते हैं कि कंपनी का प्राइस रेंज 432 है। तो 833 से 433 और नीचे आ गया था, तो कंपनी 50-60% डाउन हो गई थी। अभी कंपनी कितनी डाउन, अगर हम यहाँ पे नोटिस करें कि कंपनी हमें कितने नीचे मिल रही है यहाँ से अपने टॉप से, तो अपने टॉप से कंपनी अभी 48% लगभग डाउन है। तो अभी कंपनी आपको 48% डाउन मिल रही है। क्यों डाउन मिल रही है? वजह इसके है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और सेल्स में आई प्रॉब्लम को लेकर। लेकिन अगर सेक्टर अच्छा है, सब कुछ जैसे ही ठीक होगा, आप देखेंगे कि इस कंपनी में ग्रो होता हुआ देखने को मिलेगा। और अगर कंपनी में ग्रो होता हुआ देखने को मिलेगा तो आप अगर कंपनी अपने टॉप को भी जनरेट करती है तो अगर आने वाले एक साल के अंदर अगर कंपनी अपने टॉप को जनरेट करती है तो यहां से आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिलेगा और वो प्रॉफिट निकल के आता है लगभग 92% का। तो 92% की प्रॉफिट आपको आने वाले एक से डेढ़ साल में देखने को मिल सकती है, क्योंकि कंपनी अब लगातार अच्छा सेल्स जनरेट कर रही है। देखिए, जब कंपनी में कोई प्रॉब्लम होता है, अच्छी कंपनी है, सेक्टर भी अच्छा है, तो कब जब कभी प्रॉब्लम होगा अच्छी कंपनियों में तो वो एक अच्छा बाई का मौका होता है। ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपने ड्यू डिलीजेंस से अपनी चीजें कर सकती हैं। अब दूसरी कंडीशन क्या है कि कंपनी कितना नीचे हमको और मिल सकती है, अगर इसमें और गिरावट आती है तो इसका सपोर्ट रेंज कहां तक निकल के आता है। तो अगर हम यहां पे देखें तो ये जो कंपनी का टॉप बना हुआ था, या ये वाले अगर हम टॉप की बात करें तो यहाँ पे जो टॉप है ये ये रेंज निकल के आता है 353 का और 321 का। तो दो रेंज निकल के आता है 350 का और 320 का, जहां पे अगर आपको इस कंपनी को, यहां पे अगर आपको कंपनी मिले तो आप यहां पे अगर आपके पास पहले से है तो आप एवरेज कर सकते हैं। और एवरेज करते समय एक चीज का ध्यान देंगे कि आपका जो पोर्टफोलियो है, आपके जो शेयर्स हैं, वो आपके इन्वेस्टमेंट का थ्री टू फाइव परसेंट से ज़्यादा ना हो, क्योंकि किसी भी कंपनी में फाइव परसेंट से ऊपर रखना वो अच्छा संकेत नहीं माना जाता है शेयर होल्डिंग पैटर्न को लेकर। अगर हम यहाँ पे थ्री टू फाइव परसेंट का होल्डिंग रख पाते हैं और इस रेंज पे एवरेज कर पाते हैं तो मेरे को लगता है कि ये कंपनी आपको फ्यूचर में एक मल्टी बैगर रिटर्न जनरेट करके दे सकती है, क्योंकि कंपनी बहुत अच्छी है, सेक्टर बहुत अच्छा है, लेकिन जो प्रॉब्लम है वो अभी जो एंटी डंपिंग ड्यूटी टैक्सेस की प्रॉब्लम थी और China द्वारा लाई गई बहुत ज़्यादा डंप की हुई प्रोडक्ट की प्रॉब्लम थी कि बहुत सस्ते बेचने लगे थे, जिनसे इनके सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे प्रॉब्लम आया है। लेकिन कंपनी अपने सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को बहुत अच्छा कर लेगी। कंपनी के जो यहाँ पे देखिए तो जो इसके प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं।
तो कंपनी अपने सेल्स और बाकी चीज़ों को सही यहाँ से कर लेगी। तो यहाँ से अगर वो सही कर लेती है, सब कुछ ठीक हो जाता है, तो आप यहाँ देखेंगे कि इस कंपनी में अच्छा खासा ग्रो देखने को मिलेगा। और अगर यहाँ पे देखिए export business has grown C A G R thirty three percent in last three financial year, यानी पिछले थ्री साल से कंपनी थर्टी थ्री परसेंट के सी ए जी आर से अपने एक्सपोर्ट को बढ़ा रही है, यानी अपने एक्सपोर्ट से पैसे जनरेट कर रही है। थर्टी थ्री परसेंट का रिवेन्यू जनरेट करना ये छोटी मोटी चीज़ नहीं है। और वो यहाँ पे आपको देखने को भी मिल रहा है कि कंपनी का जो रोस है वो 27.2 और आर ओ ई 23.7 का, जो कि बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। तो ये कंपनी मेरे हिसाब से अगर आपको इस रेंज पे मिलती है जो 335 और 320 का है, तो आप इसे एक अच्छे खासे 100% के रिटर्न के लिए बाई कर सकते हैं। अगर यहां से हम देखें तो आराम से आपको 100% का रिटर्न इस रेंज के अगर कम, पास कंपनी मिलती है तो आराम से 136% का रिटर्न जनरेट होके मिल जाता है। ऐसे ही इंपॉर्टेंट अच्छी वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और आप अपने कमेंट्स नीचे देना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you, thank you so much.